Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो video है, इस video में हम बात करेंगे कि Ma me kitne subject hote hai। जी हाँ दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि Ma में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं, किन-किन सब्जेक्ट से आप Ma कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप Ma करने की सोच रहे हैं तो इस video को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट यह video है। तो फ्रेंड्स चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई video अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स चलिए video को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि Ma me kitne subject hote hai। तो फ्रेंड देखिए, जो आपका Ma होता है यह एक पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स होता है। जी हाँ दोस्तों, जो आपका Ma होता है यह एक पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स होता है। अगर आप फ्रेंड्स Ma कर लेते हैं बीए करने के बाद तो आप पोस्ट ग्रेजुएट कहलाते हैं। और फ्रेंड्स यह दो साल का कोर्स होता है। जी हाँ दोस्तों, यह दो साल का कोर्स होता है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि Ma me kitne subject hote hai। तो फ्रेंड्स देखिए, Ma में सब्जेक्ट की बात करें तो इसमें आपका राजनीति शास्त्र होता है, यानी कि राजनीति विज्ञान होता है, नागरिक शास्त्र इसमें आपका होता है, अर्थशास्त्र होता है, इतिहास होता है, भूगोल होता है, मनोविज्ञान होता है, दर्शन शास्त्र आपका होता है, भूगोल होता है, साहित्य होता है, भाषा होता है। तो फ्रेंड्स इतने सब्जेक्ट जो है कि आपके Ma में होते हैं, इनमें से कोई भी सब्जेक्ट आप ले करके उससे Ma कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Ma में आपको सिर्फ एक ही सब्जेक्ट लेना होता है। कोई भी एक सब्जेक्ट आप चूज कर लीजिए जो भी आपके इंटरेस्ट का हो, जिससे आपने बीए किया। एक चीज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि आपने जो सब्जेक्ट बीए में लिया है उन्हीं सब्जेक्ट में से आपको चूज करके Ma करना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे मान लीजिए कि आपने जो है कि लिया था Hindi लिया था, संस्कृत लिया था और इतिहास लिया था, तो आपको जो है कि यह तीन सब्जेक्ट बीए में लिए थे और आपने क्या किया था कि जो तीसरा साल था उसमें आपने इतिहास को छोड़ दिया था, तो आपके पास दो सब्जेक्ट मेन बचे, एक आपका Hindi बचा और एक आपका संस्कृत बचा। तो यही जो दो सब्जेक्ट हैं वह आपको इनमें से कोई एक सब्जेक्ट ले करके Ma करना होगा। जी हाँ दोस्तों, संस्कृत और Hindi में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करके आपको Ma करना होगा। अगर आप चाह रहे होंगे कि Hindi संस्कृत है और हम जो है कि राजनीति विज्ञान से कर लें Ma, तो ऐसा नहीं होगा फ्रेंड्स। जिस जो सब्जेक्ट आप जो है कि बीए में लिए रहेंगे उसी सब्जेक्ट से जो है कि आप Ma कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस चीज़ का आप ध्यान दीजिएगा।
तो फ्रेंड्स इतने सब्जेक्ट होते हैं आपके Ma में। चलिए फ्रेंड्स इस video को स्टॉप करते हैं। I hope कि यह video आपको पसंद आई होगी। अगर यह video आपको पसंद आई हो तो इस video को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।